Indirect assessment. So now we will discuss about the indirect assessment for selective mutism disorder. जैसे हम बहुत दफ़ा बात कर चुके हैं कि जब हमने इनडायरेक्ट असेसमेंट करनी है तो उसमें हमने इंटरव्यू के ऊपर जो है वो ख़ास तौर पर फोकस करना है। जब हम इंटरव्यू करेंगे तो उधर से हमें बहुत सी चीज़ें जो हैं वो पता चलती हैं। ख़ास तौर पे जब हम सेलेक्टिव म्यूटिज़म की बात करेंगे तो हमने सबसे पहले आ, ये भी उसके अंदर देखना है कि जो बच्चे के डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स हैं वो अप्रोप्रिएट एज में अचीव हुए हुए हैं या नहीं हुए हुए, यानी किसी किस्म का कोई डेवलपमेंटल डिले तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई इंटेलेक्चुअल डेफिशिएंसी है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। या हमने ये भी देखना है कि ऑटिज़म का प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा उसके अंदर, तो जो उसका सोशल इंटरेक्शन है, जो उसका आई कांटेक्ट है, जो उसके सेल्फ हेल्प स्किल्स हैं, जो उसकी कम्युनिकेशन है, जो उसकी आर्टिकुलेशन ऑफ वर्ड्स है, जो बैबलिंग है, वो जो सारी चीज़ें हैं वो एज अप्रोप्रिएट हैं या नहीं हैं। तो इंटरव्यू जब आप जब भी आप मदर से करोगे या किसी भी केयर गिवर से जो कि बच्चे के साथ रहता होगा, तो आपने ये बातें उनसे स्पेसिफिकली पूछनी है। ये बातें इसलिए पूछेंगे कि अगर आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगी कि जी डेवलपमेंटल डिले बच्चे का नहीं है, मदर ने कोई ऐसी बात रिपोर्ट नहीं की, तो देन डेफिनेटली कि फिर हम ये कॉन्फिडेंस से कह सकेंगे कि हाँ हमें सेलेक्टिव म्यूटिज़म के डायग्नोसिस की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें जो हैं आपने देखनी है। इसी तरह जिस तरह हम हमेशा बात करते हैं कि जो मदर की हेल्थ है, अपनी psychological health at the time of delivery और बिफोर द डिलीवरी, तो ये जो स्टेजेस होती हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। देन आपने ये भी चीज़ देखनी है कि बच्चे के साथ इंटरेक्शन कितना है, फैमिली का इन्वायरमेंट कैसा है, क्या फैमिली ऐसी तो नहीं है कि जो कि सिर्फ घर के अंदर रहना पसंद करती हो, जो बाहर के लोगों के साथ इंटरेक्ट करना पसंद ना करती हो, जिनके फैमिली के रूल्स ऐसे हैं कि जी आ, किसी से बाहर मिलना नहीं है, किसी से बात नहीं करनी, किसी को कुछ बताना नहीं है, जहाँ अगर कोई बच्चा बोले तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है, तो आपने जो एक ओवरऑल फैमिली का एनवायरनमेंट है वो भी देखना है। फिर आपने ये भी देखना है कि जो पेरेंट्स हैं उनकी आपस में कम्युनिकेशन कैसी है, जो दूसरे एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर्स हैं उनकी कम्युनिकेशन कैसी है। कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि फैमिली के अंदर कोई सेलेक्टिव म्यूटिज़म को मैनिफेस्ट कर रहा हो, कहीं ऐसा तो नहीं है कि फैमिली में किसी को सोशल एंजाइटी हो और वो सोशल सिचुएशन में जाने से या वहाँ बात करने से घबराता हो। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपने इंटरव्यू के अंदर स्पेसिफिकली पूछनी है ताकि आपको आइडिया हो सके कि जो प्रॉब्लम है वो कहाँ से कॉज हो रहा है और उसके आ, जो पॉसिबल सॉल्यूशंस हैं या जो मैनेजमेंट की तरफ हम जाएंगे तो हमें कौन सी मैनेजमेंट जो है वो इस बच्चे के साथ करने की ज़रूरत है। Then we will talk about the baseline chart. जिस तरह हम कहते हैं कि जो बेसलाइन चार्ट है ये हेल्पफुल होती है बहुत ज़्यादा किस चीज़ को समझने में, इस चीज़ को समझने में कि वो डिसऑर्डर जो है वो किन किन सिचुएशंस के अंदर अकर हो रहा है और उसकी मैनिफेस्टेशन कैसी है, ठीक है।
Now we will discuss the case of Adan. अब जिस तरह अदन है वो उसके टीचर्स ने उसे कहा कि आपने क्लास के अंदर ग्रुप एक्टिविटी के अंदर क्या करना है, पार्टिसिपेट करना है। लेकिन अदन का जो बिहेवियर था वो ये था कि उसने पार्टिसिपेट तो किया ग्रुप ग्रुप एक्टिविटी में, लेकिन जिस वक्त ग्रुप के अंदर डिस्कशन हो रही थी तो उसने कोई एक लफ्ज़ भी नहीं बोला। अब जब हम इस किस्म का बच्चे का बिहेवियर देखते हैं तो वहाँ ये समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है कि कौन सा थॉट पैटर्न था जिसकी वजह से बच्चे ने इस किस्म का बिहेवियर एग्जिबिट किया। ये चीज़ क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब हमने बच्चे को बताना है कि उसने अपने कॉग्निशंस को कैसे चेंज करना है, at that time we need his or her thought pattern. ठीक है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर अदन का जो थॉट प्रोसेस था वो क्या था? I don't like them, I will not share my ideas with them. तो दीज आर द थॉट्स जो कि उसके जहन के अंदर उस वक्त चल रहे थे। ठीक है। फ्रीक्वेंसी इसकी क्या थी? एक थी, यानी दिन में एक दफ़ा उसने अपने स्कूल के अंदर ये बिहेवियर एक्सप्रेस किया। Then we will see on thirteenth जो है अदन की जो मदर थी उन्होंने उससे कहा कि he should make some friend at school और अपनी जो डेली रूटीन है वो अपने स्कूल में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। लेकिन उसने क्या किया, उसने बिल्कुल भी ट्राई ही नहीं किया दोस्त बनाने को। तो जब उसने ट्राई ही नहीं किया तो इसका मतलब है कि उसने रूटीन भी शेयर नहीं की। तो उस दौरान जब उसका थॉट जो है वो ट्रेस डाउन किया गया तो वो थॉट क्या था? वो ये था कि I don't want to share my personal information with anyone. ठीक है। तो इस किस्म का जो थॉट प्रोसेस था वो उसकी बैक हेड के ऊपर चल रहा था और इसकी फ्रीक्वेंसी भी थी जो वो वन थी ऑन डेट थर्टीन। ठीक है। इसी तरह आप पूरी एक बेसलाइन चार्ट जो है वो फॉर अ वीक ले सकते हो और उसमें जो डिफरेंट एंटीसीडेंट इवेंट्स हैं, बिहेवियर्स हैं और थॉट है उसका पूरा रिकॉर्ड आपके पास आ जाएगा। तो that will help you to understand कि कौन से ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहाँ पे बच्चे को ये प्रॉब्लम आता है और कौन कैसा उस बच्चे का थॉट पैटर्न है जो कि आपको जब अगर if you will use the CBT तो आपको उसके ऊपर वर्क करने की ज़रूरत है। Thank you.